Hello everyone welcome to RARA दोस्तों, आज मैं नॉर्मल टू Oily skin के लिए फेस मेकअप करके दिखा रही हूँ। मैंने फाउंडेशन लिया है मेबलिन फिट मी और ये नॉर्मल टू Oily skin के लिए है मैट प्लस पोरलेस लुक देने के लिए S P F twenty two है इसमें। अच्छे से फेस पर मैंने डॉट डॉट करके लगा लिया और फेस को इससे पहले मॉइस्चराइज किया है और प्राइमर यूज़ किया है। आप थोड़ा सा जो है सिलिकॉन प्राइमर ज़रूर यूज़ करिएगा अगर आपको ओपन पोर की प्रॉब्लम है। और इस तरीके से ब्यूटी ब्लेंडर की सहायता से मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। बहुत ही फ्लॉलेसली ये ब्लेंड हो जाता है। छः सौ उनतीस यानी कि six hundred twenty nine rupees इसकी एम आर पी है। थर्टी एम एल प्रोडक्ट क्वान्टिटी मिल जाएगी आपको। एंड इसमें आपको बताऊँ मिनी पैक भी आता है टू नाइन नाइन एम आर पी का, लेकिन वो सस्ता मिल जाता है सेल के दौरान। ये सब प्रोडक्ट मैं टैग कर दूँगी, आप ले लीजिएगा या नायका से आप इन्हें ले सकते हो। 128 uh, मेरा शेड है और ये क्ले के साथ में आता है, मैटिफाई करता है क्ले स्किन के ऑयल को जो है कंट्रोल करता है एंड शाइन फ्री लुक देता है। और ये स्किन टोन से बहुत इवन तरीके से मैच हो जाता है एंड नेचुरल सीमलेस फिनिश देता है, यूवीबी प्रोटेक्शन भी देता है। सो, कांच की पैकेजिंग में आता है फाउंडेशन, बट इसको आप नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे ही स्टोर करके रखिएगा। और ये ना Oily skin के लिए हर वेदर के लिए अच्छा है, क्योंकि देखिए Oily skin तो Oily skin होती है, वो Winter हो या समर हो वो हमेशा परेशान करती है। इसलिए आप मैट बेस फाउंडेशन लीजिए हमेशा, और क्ले वाला हो तो सबसे बेस्ट होता है। एंड ये कवरेज भी बहुत अच्छी देता है, बिल्डेबल। और मैंने यहाँ पर किसी प्रकार का कोई कंसीलर यूज नहीं किया है, तो बहुत अच्छे से मैंने ब्यूटी ब्लेंडर की सहायता से इसको ब्लेंड कर लिया है। और अब मैं जो है फिटमी का ये मैट प्लस पोरलेस पाउडर ले रही हूँ, जो कि 12 घंटे तक ऑयल को कंट्रोल करता है और ये स्किन टोन एंड टेक्सचर के लिए एकदम परफेक्ट कॉम्पैक्ट है। लाइट आइवरी मेरा शेड है इसमें, और ये बहुत ही सस्ता वाला कॉम्पैक्ट है लेकिन बेस्ट है, क्योंकि ये स्किन को नेचुरल स्किन टोन देता है। S P F twenty eight P A triple plus है इसके अंदर दोस्तों। और मैं जस्ट इसको जो है अप्लाई करके थोड़ा सा मैंने ना गीला ब्यूटी ब्लेंडर वापस ले लिया है और इसको मैं दोबारा से अप्लाई कर रही हूँ। क्या है कि इससे एक्स्ट्रा पाउडर हट जाता है और बढ़िया फिनिश आती है। और ये पाउडर वैसे भी माइक्रो पाउडर है तो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और पसीना नहीं आने देता। तो अच्छे से मैंने इसको वापस से जो है सेट कर लिया। अब मैं मेबलिन फिटमी का ब्लश ले रही हूँ, जो कि शेड है होपफुल, एंड ये जो है 4.5 ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी फोर नाइन नाइन रुपीज़ में आती है, यानी कि पाँच सौ रुपये का है, लेकिन सेल के दौरान सस्ता मिल जाएगा। और ब्यूटी ब्लेंडर से ही मैं ये चीक्स पे अप्लाई कर रही हूँ। मैं थोड़ा सा Winter glow वाला मेकअप यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ। तो ये ब्लश बहुत ही स्मूथ इवन नेचुरल फ्लश देता है स्किन पे, एंड ये ना आपको बता दूँ, बहुत ही ब्यूटीफुल कलर है जो कि मतलब फाउंडेशन शेड्स के साथ बहुत अच्छे से पेयर हो जाता है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो, मैंने नोज़ पे अप्लाई किया और अच्छे से मैंने फोरहेड पे भी इसको थोड़ा सा अप्लाई कर लिया है। थोड़ा सा शिमरी है, बहुत लाइट शिमरी है, इसलिए स्किन में नेचुरल ग्लो दे रहा है। और आप सोचोगे मेरे lips already red red pink pink क्यों है? ये मैंने लिप टिंट लगाया था फाउंडेशन लगाने से पहले और अब मैं थोड़ा आईब्राउज को क्लीन कर रही हूँ। एक्चुअली लिप टिंट लगाने का मेरा उद्देश्य ये है कि मेरे लिप्स पे फाउंडेशन ना जमे और जब लिपस्टिक लगाऊँ तो स्किन टोन ना चेंज हो लिप्स की। और अब मैं जो है Maybelline New York का ही मास्टर क्रोम फेस स्टूडियो वाला जो मेटेलिक हाइलाइटर है, ये इल्यूमिनेटर, ये ले रही हूँ। One zero zero molten gold gold shade है ये। और ये भी ब्यूटी ब्लेंडर से अप्लाई कर रही हूँ और ये five nine nine M R P के साथ आता है six point seven gram product quantity में। काफ़ी अच्छा वाला ये ग्लो देता है एंड ये बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाएगा। जस्ट फिफ्टी परसेंट ऑफ़ पे मैंने इसे लिया था नायका से एंड ये एकदम गोल्डन फिनिश देता है। लाइक like, आप अगर किसी की वेडिंग में जा रहे हो डेफिनेटली आप इसे ये मेकअप कर सकते हो। और ब्लश और ये जो हाइलाइटर है इसको मैंने थोड़ा सा आईलिड पे भी अप्लाई किया तो आई शेडो की भी ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ी उसी सेम ब्यूटी ब्लेंडर से। और मैंने थोड़ा सा शुगर का ये ब्राउ पाउडर ले लिया है। इससे आप देख रहे हैं मैं इसको थोड़ा फिल कर रही हूँ। आप कोई भी ब्राउ का पाउडर ले लीजिए, पाउडर इतना अच्छा होता है, उससे फिलिंग तो अच्छी होती है, बढ़िया एकदम शेप आ जाता है, लॉन्ग लास्टिंग होता है। और मैंने थोड़ा सा जो है इनर कॉर्नर्स में आईज को हाईलाइट किया है सेम हाईलाइटर से। एंड अब मैं एक मस्कारा लगा रही हूँ। This is L'Oreal Paris का जो ये लैश पैराडाइज वाटरप्रूफ मस्कारा है इससे। और आप कोई भी मस्कारा ले लो, अच्छा होगा कि आप ग्रोथ बूस्टर मस्कारा यूज़ करो कलर बार वाला, वो ज़्यादा बेहतर है। और लिप्स को मैं थोड़ा सा जो है यहाँ पर क्लीन कर रही हूँ टिश्यू की सहायता से। और ये वेट टिश्यू है, कलर बार का मेकअप रिमूवर वाइप था। और अब मैंने एक लिपस्टिक ली है, this is from Maybelline again, और ये है shade number eleven raspberry and ये बहुत ब्यूटीफुल मेजेंटा पिंक कलर है। अब चूंकि मैंने लिप टिंट लगाया हुआ था ऑलरेडी मेरे लिप्स पे, और वो था from Etude dear darling water tint, and वो वाटर टिंट था आई थिंक स्ट्रॉबेरी वेरिएंट, तो वो जो है रेडिश पिंक कलर दे देता है। और आप लिप टिंट एवरी डे लगाओ, आपके लिप्स नेचुरली जो है पिंक पिंक लगेंगे। और वो वाटर टिंट होते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा सीमलेसली ब्लेंड हो जाते हैं। देखिए पिंक कलर की लिपस्टिक तो अच्छी लग रही है इस मेकअप पे, बट उतनी अच्छी नहीं लग रही क्योंकि ये बहुत बोल्ड पिंक है। तो आप जब कोई इंडियन आउटफिट पहनो एथनिक बढ़िया सा तब लगाओ, अदरवाइज आप जो है ये न्यूड लिपस्टिक लगा सकते हैं Maybelline New York super stay matte ink, ये 650 की आती है 5 M L, and this is the shade 265 caramel collector. And ये जो है बहुत ही बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही है। और ये ना थोड़ी सी वार्म शेड है, तो इसको आप दोपहर के समय ब्रंच के टाइम पे यूज़ कर सकते हो, या फिर आपने कोई अच्छा सा कोट पहना है ओवर कोट, उस पर इस तरीके के लिप शेड्स बहुत सुंदर लगते हैं। दिसंबर के महीने में अगर आपने ब्लैक, रेड कोई भी कलर का जो डीप डार्क कलर के जो कोट होते हैं, स्पेशली न्यूड कलर के, जैसे कि ब्राउन एंड मोव शेड में अगर आप कोट पहनते हो, ओवर कोट की मैं बात कर रही हूँ, बहुत अच्छी लगती है। इनफैक्ट ऑरेंज के साथ तो ये बहुत सही जाता है लिप शेड। अदरवाइज मैं लगाने वाली हूँ एक न्यूड शेड की lipstick, this is from Nykaa और ये है wake up makeup shade number, बहुत अच्छी है। टू नाइन नाइन एम आर पी है, लेकिन ये डेढ़ सौ तक सेल में मिल जाती है और बहुत अच्छा मॉइस्ट मैट लिपस्टिक है ये। एंड आपको पता है ये प्रोडक्ट क्वांटिटी four point five, four point two gram देते हैं, सो काफ़ी काफ़ी सही है और इसमें आपको बहुत सारे शेड मिल जाएंगे। इसी के साथ में मैं ना इस शेड के साथ थोड़ा सा पिंक मिक्स करने वाली हूँ, Nykaa molten matte lip colour, this is my favourite zero three Blair. इसका हल्का सा टिंट लगा करके देखिए ये एकदम ओमरे वाला लुक आ जाता है। और इसी को डीप पिंक बनाने वाली हूँ with Nykaa molten matte shade number twelve Charlotte and ये कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। उम्मीद कर रही हूँ कि आपको ये makeup look अच्छा लगा होगा। आप सेम फेस बेस को नेक पर भी अप्लाई करिएगा, मैंने यहाँ पर आपको फेस पर ही ट्यूटोरियल दिया है। और गर्दन कभी भी आप स्किप ना करें ताकि आपका चेहरा, आपकी गर्दन एकदम इवन लगे और आप जो भी ज्वेलरी पहनो ना गर्दन में वो खिल करके आए। तो देखिए पिंक के साथ में पिंक लिपस्टिक बहुत अच्छी लग रही है, पिंक सा मेकअप है ये ग्लोइंग। तो मुझे फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। और इस तरीके से टिश्यू से हल्का करके ये और भी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग हो जाती है एंड बहुत सीमलेस दिखती है। बाय दोस्तों।